अस्सलाम वालेकुम मिलियनर, मैं हूँ Azad Chaiwala। वेरियस इन्फो पूछते हैं, पूछती हैं, अस्सलाम वालेकुम सर, clothing brand बनाने के लिए कोई इंस्ट्रक्शंस स्टार्टिंग फ्रॉम ज़ीरो। मैं यूजली जो वेग किस्म के होते हैं ना खुले आ, सवाल, इनका जवाब नहीं देता, लेकिन यहाँ पे there is a lot of things to consider सीखने के लिए। अच्छा, clothing brand जब आप बनाओगी, बनाओगे, ठीक है, तो you have to have a niche, यानी हर बंदे के लिए नहीं आप बना सकते। जी मैं लेडीज़ के लिए बना रहा हूँ, मर्दों के लिए बना रहा हूँ, पैंट शर्ट बना रहा हूँ, सलवार कमीज़ बना रहा हूँ, शेरवानियाँ बना रहा हूँ, किसी खास ओकेजन के लिए बना रहा हूँ, बनियाने बना रहा हूँ, क्या बना रहा हूँ, बच्चे के लिए बना रहा हूँ, वो जो भी है you have to, पहले तो नीश वो वाला पकड़ लिया, फिर आइटम कौन सा बना रहा हूँ, बनियाने बना रहा हूँ, कमीज़ें बना रहा हूँ, शर्ट्स बना रहा हूँ, टाइज बना रहा हूँ, वो वाला उठा लिया। उसके बाद आएगी क्वालिटी, ठीक है। लोग कपड़े की फैक्ट्रियाँ रखते हैं और शायद उनके पास दस दस बीस बीस फैक्ट्रियाँ हों, लेकिन उनके पास कभी ब्रांड नहीं होता। जिस दिन वो फैक्ट्री बंद हो गई उनकी इनकम ख़त्म हो गई। लेकिन जिन चीज़ों के लिए लोग, क्योंकि आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया था ब्रांड, एस्पायर करते हैं, वो हमेशा अपना नाम जो है अपने आ, क्या कहते हैं प्रोडक्ट पे लगाते हैं। And it's always a high quality product. और हाई क्वालिटी प्रोडक्ट का मतलब है महंगी चीज़ होगी। अगर आपको कम्पीट करना है कीमत पे तो भाई भूल जाओ, अगर आपको कीमत पे करना है तो भूल जाओ, you can not fight on कीमत, वो फिर आपको पास फैक्ट्री लॉन्च करनी पड़ेगी। Okay, we talking about a brand. अच्छा, ये हो गई चीज़ें, प्राइस को अभी आपको समझ आ गई भाई थोड़ी महंगी होगी, रीजनेबल हो सकती है या महंगी होगी। महंगी होगी तो लोग उसको ब्रांड समझेंगे, सस्ती होगी या सबके बराबर होगी लोग उसको रखेंगे नहीं, समझ जाओ। लेकिन जब आप महंगी चीज़ बनाओगे, आ, समझ लो कि बनाने में आपकी शायद कॉस्ट बीस परसेंट तीस परसेंट ज़्यादा होगी, लेकिन जब आप बेचोगे तो वो शायद दुगनी तिगनी आप ज़्यादा कीमत लोगे। सो वहाँ पे आ, हमें फ़ायदा होता है। और वो जो आप दुगनी तिगनी लोगे उसको आपने डायरेक्टली अगले स्टेप पे डालना है मार्केटिंग। अब आपने एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी पकड़ लेनी है और उसको लू देना है। That could be कि मैंने ना अपना प्रोडक्ट हर मेजर इन्फ्लुएंसर, अब पाकिस्तान को ले लेते हैं, हर मेजर पाकिस्तानी इन्फ्लुएंसर Instagram पे, TikTok पे फ़लाँ फ़लाँ को भेजना है, या उनको पैसे दे सकते हैं या मुफ्त में दे सकते हैं। मुफ्त में भेजेंगे तो वास्ट मेजॉरिटी क्या करते हैं, जिनको मैं जानता हूँ, एज अ कॉम्प्लीमेंट्री वो कहीं ना कहीं दिखा देते हैं कि यार ये शर्ट मुझे फ़लाँ फ़लाँ ने भेजी है, बड़ी ज़बरदस्त है, इस पर बैम्बू का मटेरियल लगा हुआ है, इस पर कॉटन लगा हुआ है, ये इसका लोगो मुझे अच्छा लगा, देखो फिर इस महीने उन्होंने भेज दी, so forth and so forth. मुफ्त की एडवर्टाइजिंग है, रिस्की है, लेकिन रिटर्न इसका बहुत ज़बरदस्त हो सकता है। बड़ा इन्फ्लुएंसर एक बार दिखा दे तो आपकी सेल्स स्काई रॉकेट हो सकती हैं, ठीक है। ये स्ट्रेटजी इस्तेमाल करनी है तो बार बार करनी पड़ेगी and be ready to send out one hundred shirts हर महीने आराम से। अच्छा, उसके बाद या जी मैंने अपनी जो शर्ट्स हैं ना हर पब्लिक जो बिल्डिंग होती है, टीवी स्टूडियो या कहीं ना कहीं मैंने लटका देनी है। It's a publicity stunt, ठीक है। नया जो भी मेरा निकलेगा वो हो गया। आइटम्स आपने आ, कम रखने हैं इसलिए बिकॉज इसमें अगर आप रंगों में चले जाओ, फलां में चले जाओ, तो आपके पास ढेरों सारे वो स्टॉक के पाइल्स लग जाते हैं and you end up having too much stock और बिकता नहीं है और मार खा जाते हो। तो the next thing would be इसमें, अच्छा मार्केटिंग अभी फिनिश नहीं की, पेड मार्केटिंग भी हो सकती है। पेड मार्केटिंग ज़्यादा नहीं बिकती फैशन में, सच बताऊँ। पेड मार्केटिंग कभी किसी ने यार इश्तिहार नहीं देखा गुच्ची का कि मेरा यार ये लो मेरे कपड़े लिए हुए। हमेशा कोई मॉडल होती है, कोई इन्फ्लुएंसर होता है, कोई सेलिब्रिटी होता है जिसने पहनी होती है, वहाँ से फिर मैगजीन्स लेती हैं, देखो उसने फ़लाँ फ़लाँ चीज़ पहनी होती। सो ये जहन में याद रखना if you are going after a brand. दूसरी यही होती है डायरेक्ट मार्केटिंग। आप दुकानदारों के पास जाओ और उनको बोलो कि यार ये चीज़ मेरी रखो, लेकिन वक्त लगेगा टू क्रिएट a clothing brand, वक्त लगता है अनलेस कि आप उसके ऊपर कोई बहुत ही ਵਧੀਆ चीज़, बहुत ज़बरदस्त किस्म की कोई नई चीज़ लाते हैं, but that something that you would come up with. आज़ाद भाई के पास होता तो आज़ाद भाई बना चुके होते पहले ब्रांड, ठीक है। The next thing is कि कोशिश करना कि ज़्यादा लंबा प्रोडक्शन नहीं आपने करना, ज़्यादा स्टॉक आपने होल्ड नहीं रखना, बिकॉज आपको नहीं पता कि कौन सी चीज़ बिकेगी। And be ready to fail. Failure आ सकता है, जहाँ पे आप फेल हो रहे हो क्विकली चेंज योर स्ट्रेटजी। उसी के गाय जो होती है मरी हुई इसको नहीं घसीटते। सब्र, मार्जिन ठीक रखना है, quality product and know your niche, know your product, know how you going to market it. और uh, काफ़ी लोग शुरू से ना ये जो अपना एस्टिमेट होता है ना कॉस्ट का, ये बहुत कम रखते हैं। और नहीं नहीं मेरा दोस्त है ना वो कर देगा, ये कर देगा, वो कर देगा, नहीं। uh, जितना आपने बजट रखा है उसको डबल ट्रिपल कर दो। अगर आप समझो कि दो लाख में शुरू होगा, छः रख दो, बिकॉज ना हुआ तो यार कम अज़ कम आपके पास स्पेयर पैसे तो हैं, ठीक है। मैं आंसर दिस कॉल, अपना ख्याल रखना। मैं हूँ Azad Chaiwala and good luck to you. अस्सलाम वालेकुम। मुझे सैंपल्स भेजने हैं तो जी बिस्मिल्लाह, ठीक है। <laughs> मैं शायद कहीं दिखा दूँ जस्ट आपकी हौसला अफजाई के लिए। Okay, I pay you यार, नो प्रॉब्लम। अस्सलाम वालेकुम।